दोस्तों वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करें। दोस्तों आपके प्यार और सपोर्ट की हमें बहुत ही जरूरत है। हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका GOVnews पे। दोस्तों इस वीडियो में आपको देखने को मिलेंगे सभी बड़ी खबरें, मुख्य समाचार today breaking news के रूप में। तो दोस्तों यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद घंटी बटन को जरूर से दबा दें ताकि हम जो भी वीडियो डालें आप तक पहुंचती रहे। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज की सबसे बड़ी खबर के रूप में। तो दोस्तों आज की सबसे बड़ी खबर है, दोस्तों वीडियो को एक लाइक जरूर करें। दोस्तों बीजेपी उम्मीदवार ने की जिन्ना की तारीफ, कहा अगर वह प्रथम प्रधानमंत्री बनते तो देश दो टुकड़े में नहीं होता। जी हां दोस्तों, लोकसभा चुनाव के बीच मध्य प्रदेश के रतलामपुर झाबुआ सीट से बीजेपी उम्मीदवार गुमान सिंह ने अजीबोगरीब बयान दिया है। देश बांटने के लिए भारत के पहले प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू को जिम्मेदार ठहराते हुए पाकिस्तानी कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्ना की तारीफ की है। गुमान सिंह ने कहा है कि मोहम्मद अली जिन्ना विद्वान व्यक्ति और अच्छे वकील थे। अगर उस वक्त निर्णय लिया होता कि हमारा प्रधानमंत्री जिन्ना बनेगा तो देश के दो टुकड़े नहीं होते। उन्होंने कहा कि आजादी के समय अगर नेहरू जिद नहीं किए होते तो देश के दो टुकड़े नहीं होते। जी हाँ दोस्तों, झाबुआ के रानापुर के एक चुनावी सभा को संबोधित करते हुए उन्होंने देश के बांटने के लिए नेहरू को जिम्मेदार ठहराया। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, दिल्ली में वोटिंग के बाद बोले राहुल गांधी, मोदी ने नफरत पर चुनाव लड़ा, हमारा प्यार जिताएगा। जी हाँ दोस्तों, छठे चरण के तहत आज 12 मई को दिल्ली की सभी सात सीटों पर मतदान हो रहा है। इस दौरान कई बड़े राजनेताओं ने मतदान किया। कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी ने भी नई दिल्ली लोकसभा सीट से अपना वोट डाला। वोटिंग के बाद राहुल गांधी ने कहा है कि चुनाव में हमने प्यार का और नरेंद्र मोदी ने नफरत का प्रयोग किया। राहुल ने कहा है कि प्यार हमें जिताएगा। जी हाँ दोस्तों, वोटिंग के बाद राहुल गांधी ने कहा कि यह चुनाव जनता के मुद्दे पर लड़ा गया है और हमने सबसे जरूरी मुद्दा बेरोजगारी और किसान की हालत है। साथ ही राहुल गांधी ने कहा कि नोटबंदी और गब्बर सिंह टैक्स से अर्थव्यवस्था का जो नुकसान हुआ है वह भी एक बड़ा मुद्दा है। इसके अलावा रफाल का मामला और भ्रष्टाचार भी इस चुनाव का बड़ा मुद्दा है। वहीं दिल्ली के कांग्रेस सीट से चुनाव जीत रही है। इस सवाल पर राहुल गांधी ने जवाब कुछ भी नहीं दिया। हालाँकि उन्होंने यह जरूर कहा कि जनता हमारी मालिक है और कितनी सीटें आएगी ये जनता ही तय करेगी। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, मतदान के दिन मोदी ने आतंकवादियों को मारा, इसमें भी विरोधियों को दिक्कत है। जी हां दोस्तों, प्रधानमंत्री मोदी ने उत्तर प्रदेश के कुशीनगर में रैली को संबोधित करते हुए, एक चुनावी सभा को संबोधित करते हुए प्रधानमंत्री मोदी ने कांग्रेस और महागठबंधन पर सीधा निशाना साधा। उन्होंने कहा है कि पांच चरण के चुनाव हो गए और विरोधी चारों खाने चित हो गए। उन्होंने कहा है कि देश आज एकजुट होकर के मोदी के लिए वोट दे रहा है, विरोधी आज डर रहे हैं, इसीलिए देश मोदी को वोट दे रहा है। मोदी ने कहा है कि राम का नाम लेने वालों को जेल में डाला गया, इसका जवाब देश का वोटर देगा। उन्होंने कहा है कि जब ये सत्ता में आए तो कोयला घोटाला किया, जब मैं सत्ता में हूं तो मैंने गरीबों के लिए घर बनाए। प्रधानमंत्री मोदी ने कश्मीर के कुछ आतंकवादियों को सेना ने मार गिराया, कुछ लोगों को परेशानी है। मतदान के दिन मोदी ने आतंकवादियों को मारा। उन्होंने कहा है कि मेरे लिए एक एक वोट जरूरी है।
जीत सामने देख करके ये समय आराम करने की नहीं है। जी हाँ दोस्तों, अलवर कांड पर भी पलटवार किया प्रधानमंत्री मोदी ने। राजस्थान के अलवर में हुए रेप घटना पर प्रधानमंत्री मोदी ने हमला बोला है। उन्होंने कहा है कि राजस्थान में नामदार की सरकार है, वहां पर दलित बेटी का बलात्कार हुआ। न्याय की बात करने वाले कांग्रेस के नामदार के मुंह पर बलात्कारियों ने ताला लगा दिया। मायावती जी इस मुद्दे पर चुप है। प्रधानमंत्री मोदी ने कहा है कि बयानबाजी कर मायावती घड़ियाली आंसू बहा रही हैं। जब उनके साथ गेस्ट हाउस कांड हुआ तो पूरा देश उनके साथ था। जी हां दोस्तों, मायावती को जमकर के कोसा प्रधानमंत्री मोदी ने। प्रधानमंत्री ने कहा है कि अगर बहन जी ने दलितों के लिए प्यार है तो इसी वक्त राजस्थान के सरकार से समर्थन वापस ले। प्रधानमंत्री मोदी के निशाने पर एक बार फिर से हुआ तो हुआ, मोदी पर कांग्रेस को आड़े हाथों लिया। उन्होंने कहा कि सिखों की हत्या की गई, लेकिन ये लोग हुआ तो हुआ कर रहे हैं। जाति पर भी पलटवार किया प्रधानमंत्री मोदी ने। प्रधानमंत्री मोदी बोले कि पहले ये मुझे गाली देते थे, अब मेरी जाति का सर्टिफिकेट बांटते हैं। मेरा जन्म अति पिछड़ा जाति का है, लेकिन मेरा सपना पूरे हिंदुस्तान को आगे बढ़ाने के लिए दिन रात मेहनत करने का है। मेरी एक ही जाति है गरीब, मेरी पहचान भी है गरीब। उन्होंने कहा है कि जो लोग मेरी जाति का सर्टिफिकेट बांट रहे हैं, जब वह सत्ता में थे उन्होंने अपने लिए संपत्ति खड़ी की है। आपको बता दें कि आखिरी चरण के लिए 19 मई को मतदान होगा। आखिरी चरण में पूरे यूपी की महाराजगंज, गोरखपुर, कुशीनगर, देवरिया, बांसगांव, घोसी, सलेमपुर, बलिया, गाजीपुर, चंदौली, वाराणसी, मिर्जापुर, रॉबर्ट वाड्रागंज सीट पर वोट डाले जाएंगे। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर, सुल्तानपुर में मेनका गांधी और महागठबंधन के उम्मीदवार सोनू सिंह के बीच हुई तूतू मैं। जी हां दोस्तों, उत्तर प्रदेश के सुल्तानपुर में बीजेपी के उम्मीदवार मेनका गांधी से महागठबंधन के उम्मीदवार सोनू सिंह से बहस हो गई। अभी सुल्तानपुर सीट पर बीजेपी का कब्जा है। मेनका गांधी ने सोनू सिंह पर बूथ कैप्चरिंग का आरोप लगाया, जिस दौरान बीच सड़क पर दोनों प्रत्याशियों के बीच तीखी बहस हो गई। आपको बता दें कि मेनका गांधी मतदान के दौरान आज पोलिंग बूथ पर जायजा लेने के लिए जा रही थी। इस दौरान रास्ते में उनकी बहस भी हो गई। मेनका गांधी और सोनू सिंह की गाड़ी जब आमने सामने आई तो दोनों प्रत्याशियों के बीच तूतू मैं होने लगी। मेनका गांधी ने आरोप लगाया कि महागठबंधन को प्रत्याशी के समर्थकों द्वारा डराया जा रहा है। बीजेपी विधायक सूर्यभान सिंह ने भी सुरक्षा व्यवस्था पर सवाल खड़े किए हैं। उन्होंने कहा है कि बाहुबली सोनू सिंह को देखते हुए सुरक्षा के इंतजाम नाकामी है। मेनका गांधी ने आरोप लगाया कि सोनू सिंह के समर्थकों वोटरों को डरा रहे, धमकाकर अपने पक्ष में वोट करवाने के लिए कह रहे हैं। उन्होंने कहा है कि उनके साथ एक लड़का है जो फरार है। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, प्रधानमंत्री मोदी ने बताया क्यों उठाया पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी आईएनएस विराट का मामला। जी हाँ दोस्तों, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा है कि राजीव गांधी और आईएनएस विराट का मामला उन्हें खुद कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी ने दिया है। उन्होंने कहा है कि राहुल गांधी मोदी की छवि खराब करना चाहते हैं, लेकिन मोदी की छवि खान मार्केट या लुटियन गैंग द्वारा बनाई गई नहीं है जिसे कोई तार तार कर पाए। अंग्रेजी अखबार इंडियन एक्सप्रेस के मुताबिक इंटरव्यू में प्रधानमंत्री मोदी ने बताया कि गत 8 मई को दिल्ली के रामलीला मैदान में कांग्रेस पर हमला बोलते हुए प्रधानमंत्री मोदी ने पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी की छुट्टियों का मामला उठाते हुए पूछा गया था कि क्या आपने सुना है कि कोई आपके परिवार के साथ युद्धपोत से छुट्टियां मनाने जाए? प्रधानमंत्री मोदी ने कहा था कि देश की रक्षा करने वालों को अपनी जागीर कौन समझ रहा है? ये भी मैं आज दिल्ली के धरती से उन लोगों की आंख में आंख मिला करके और देश दिल्ली की जनता को बताना चाहता हूं। कांग्रेस के नामदार परिवार ने आईएनएस विराट का इस्तेमाल निजी टैक्सी की तरह किया है, उसका अपमान किया था। ये बात है कि जब राजीव गांधी प्रधानमंत्री थे और 10 दिन की छुट्टी मनाने के लिए गए थे। इंटरव्यू में जब प्रधानमंत्री से मोदी से पूछा गया कि आईएनएस विराट का मामला कहां से आया, उन्होंने कहा कि यह कोई नया मामला नहीं है। कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी ने जब एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहा कि सेना मोदी की निजी जागीर है, तब सबने यानी मीडिया ने इस पर ध्यान नहीं दिया। फिर मुझे कहना पड़ा कि व्यक्तिगत जागीर क्या होती है। राजीव गांधी का मसला मेरा नहीं है, आप उनकी मदद करना चाहते हैं तो राजीव गांधी के मसले को हाईलाइट कर सकते हैं, यह आपका निर्णय है। प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि ये चीज तब भी मीडिया में छपी थी जब कोई एडमिरल बयान देने वाला नहीं था। कहते हैं ना कि बात बनेगी निकलेगी तो भी तो जाएगी। जी हाँ दोस्तों, प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि इसी तरह मैंने यह पढ़ा कि झारखंड में राहुल गांधी ने कहा कि नरेंद्र मोदी की छवि को तार तार करना चाहते हैं, वह किसी भी तरीके से मेरे छवि खराब नहीं कर सकते हैं। उन्होंने कहा है कि मोदी की छवि दिल्ली के खान मार्केट गैंग में नहीं बनाई गई है, लुटियन दिल्ली नहीं, नहीं बनाई है। 45 साल की मोदी की तपस्या ने छवि बनाई है, अच्छी या बुरी जो भी हो, आप सबसे खराब नहीं कर सकते। लेकिन लुटियन और खान मार्केट गैंग ने एक पूर्व प्रधानमंत्री की छवि मिस्टर क्लीन और मिस्टर क्लीन बनाई है, वह किस तरीके से खत्म हो गई। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, ईरान में युद्ध जैसा माहौल, अमेरिका ने तैनात किया युद्धपोत और पैट्रियट मिसाइल। जी हाँ दोस्तों, ईरान से बढ़ रहे तनाव के बीच अमेरिका दबाव की रणनीति अपनाते हुए मध्य पूर्व में युद्धपोत और पैट्रियट एयर डिफेंस मिसाइल तंत्र तैनात करने जा रहा है। रक्षा विभाग पेंटागन के मुताबिक यह कदम अमेरिकी सेना के खिलाफ ईरान के संभावित ऑपरेशन के खतरों को रोकने के लिए उठाया गया है। पेंटागन ने बताया है कि यूएसए अर्लिंगटन नामक युद्धपोत और पैट्रियट मिसाइल तंत्र मध्य पूर्व क्षेत्र के इलाके में मौजूद USA Abraham Lincoln carrier strike समूह और ए बी बावन बम वर्क्स के साथ मौजूद रहेगा। बताया गया है कि यह तैनाती अमेरिकी हितों और सैन्य बलों के खिलाफ ईरानी हमलों की तैयारी के संकेत के जवाब में की गई है। हालांकि संचालन सुरक्षा के कारण सैन्य बलों की तैनाती का समय और स्थान नहीं बताया गया है। पेंटागन ने कहा है कि वह ईरानी सेना और सरकार की गतिविधियों पर करीबी से नजर बनाए हुए हैं। साथ ही कहा है कि अमेरिका ईरान से टकराव नहीं चाहता है, लेकिन वह अपने हितों की रक्षा के लिए पूरी तरीके से तैयार है।
सीनेट आर्म्स सर्विसेज कमेटी के अध्यक्ष सीनेट जिम हनफोर्ड ने पेंटागन के एक कदम का स्वागत किया है। उन्होंने कहा है कि हमने ईरान के स्पष्ट संदेश दिया है कि वह झुक जाए, अर्थात अमेरिका अडिग रहेगा। जी हां दोस्तों, ईरान की धमकी और अमेरिकी दबाव की रणनीति बन रही है। अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप पिछले साल ईरान से हुई परमाणु संधि 2015 से अलग हो गए थे। इस संधि के तहत ईरान के संवेदनशील परमाणु गतिविधियों को सीमित करने पर सहमति जताई थी। वहीं डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान के तेल निर्यात को खत्म करने के लिए प्रतिबंध लगा दिए। साथ ही पिछले माह ईरान के तेल खरीद रहे भारत, चीन समेत पांच देशों पर प्रतिबंध छूट हटाने की बात कही थी। ईरान के रेगुलेटरी ऑफ कॉर्प्स के आतंकवादी समूह घोषित कर दिया गया था। आपको बताते कि बुधवार को ईरान ने धमकी दी थी कि अगर यूरोप, चीन, रूस 60 दिनों के भीतर उस पर लगे प्रतिबंध को राहत नहीं दिलाएगा तो वह अपने यूरेनियम भंडारण से इजाफा करेगा। पिछले सप्ताह अमेरिकी सेंट्रल कमांड के जनरल केनिथ मैजिनी ने ईरान सरकार से आतंकवादी गतिविधियों से लिप्त होने के आरोप लगाए थे। साथ ही उन्होंने कहा था कि ईरानी सरकार ने यमन में बैलिस्टिक मिसाइल भेजी थी और इसके नियंत्रण व तैनाती में भी उसकी सहायता की थी।